हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो ukpsc यानी कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का दोस्तों एक Latest Notification आया है विज्ञप्ति या फिर शुद्धि पत्र के संबंध में, जो कि दोस्तों संबंधित है जेल बंदीरक्षक परीक्षा 2022 के बारे में, यानी कि जो जेल वार्डन की आपकी दोस्तों भर्ती आई थी उसके संबंध में दोस्तों यह शुद्धि पत्र या विज्ञप्ति ukpsc के द्वारा जारी की गई है दोस्तों, जिसके तहत आपका 15 नवंबर 2022 को दोस्तों एक विज्ञापन जारी किया गया था। उसके बाद में उसी विज्ञापन के संदर्भ में एक शुद्धि पत्र जारी किया गया था 29 दिसंबर 2022 को। उक्त विज्ञापन के बिंदु वन में दोस्तों रिक्तियों के विवरण में राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु आरक्षित पदों का ऊर्ध्वाधर श्रेणीवार यथा अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सामान्य विवरण अंकित नहीं है। यानी कि इसमें दोस्तों आपका टोटली सीटें निकाली गई थी, लेकिन ओबीसी, एससी जो भी आपका वर्टिकल रिजर्वेशन है दोस्तों वह अंकित नहीं था दोस्तों। अतः दोस्तों राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु अनारक्षित पदों का ऊर्ध्वाधर श्रेणी में विभाजन करते हुए संबंधित रिक्तियों को संशोधित विवरण किया गया। यानी कि दोस्तों आपका जो ये है आरक्षण में संशोधन किया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका कारागार विभाग में जेल बंदीरक्षक के कुल 214 पद थे और रिजर्व बंदीरक्षक के दोस्तों कुल कितने 47 पद थे, ठीक है, जिसमें दोस्तों वर्टिकल आरक्षण में आप लोगों का क्या किया गया है, संशोधन किया गया है। उसी के संबंध में दोस्तों यह आपका शुद्धि पत्र है। इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं कुल रिक्त पद कारागार विभाग में 214 हैं, जनरल के 113 हैं, एससी 41 है, एसटी 8 है, ओबीसी 30 है दोस्तों, और ईडब्ल्यूएस की आपकी दोस्तों इसमें 22 सीटें हैं। अब इसी में दोस्तों देखिए क्षैतिज आरक्षण में आप देख सकते हैं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के 2 पद हैं, पूर्व सैनिकों के 9 पद हैं और राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु यहाँ पे दोस्तों 9 पद स्वीकृत किए गए हैं। यहाँ पे मेनली जो है वह अनाथ जो बच्चे हैं उनके लिए दोस्तों वर्टिकल रिजर्वेशन का विभाजन किया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों देखिए कारागार रिजर्व बंदीरक्षक की जो 47 पोस्टें हैं यहाँ पर भी दोस्तों राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु यहाँ पे एक पद अनुबंध किया गया है, ठीक है। तो 9 पद दोस्तों आपके कारागार विभाग में अनाथ बच्चों को दिए गए हैं, जिसमें 2 आपका एससी कैटेगरी के होंगे, एक ओबीसी कैटेगरी का होगा, 5 सामान्य कैटेगरी के होंगे। अनाथ में भी दोस्तों ये अलग अलग कैटेगरियां हैं और ईडब्ल्यूएस में एक होगा, ठीक है। और वहीं जो राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु कारागार विभाग में दोस्तों पद किया गया है आरक्षित, वो है एक पद सामान्य का, ठीक है। उपरोक्त के अतिरिक्त जो भी आपका दोस्तों विज्ञापन रहेगा वो बिल्कुल सेम रहेगा। बाकी दोस्तों जैसा कि आपको पता है जो जेल बंदी रक्षक परीक्षा है दोस्तों इसमें आपका पहले फिजिकल होना है, ठीक है। और फिजिकल ये क्योंकि देखिए फिजिकल आपका जो ukpsc का कैलेंडर है उसके अकॉर्डिंग जो आपका बंदी रक्षक का फिजिकल है दोस्तों वह अप्रैल माह में प्रस्तावित है, ठीक है। अप्रैल या मई माह में, वैसे अप्रैल में बताया गया है लेकिन अप्रैल या मई माह में दोस्तों आप लोगों का इसका फिजिकल हो जाएगा, तो आप लोग अपने फिजिकल की तैयारियां भी जरूर करते रहें, ठीक है। बाकी पदों की संख्या दोस्तों अच्छी खासी है, 214 जेल बंदी रक्षक के हैं, 47 दोस्तों रिजर्व बंदी रक्षक के हैं। तो इसी के हिसाब से दोस्तों फिजिकल क्या क्या है, फिजिकल में जो भी पैरामीटर्स है वो सभी के लिए मैंने आपको नोटिफिकेशन वाली वीडियो बना रखी है। तो उसके हिसाब से जिन भी अभ्यर्थियों ने जेल बंदी रक्षक का ये फॉर्म भरा हुआ है दोस्तों वो अपनी तैयारियां भी करते रहें, क्योंकि मार्च का महीना दोस्तों आपका चल रहा है और अप्रैल माह में दोस्तों इसके फिजिकल के बारे में बताया गया है और नवंबर दिसंबर माह में दोस्तों आपका जेल बंदीरक्षक का जो एग्जाम पेपर है इसका दोस्तों आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होना है। जिस हिसाब से दोस्तों ukpsc अपना एक कैलेंडर के अकॉर्डिंग एग्जाम करवा रहा है तो उसी के अकॉर्डिंग ऐसा लग रहा है कि जेल बंदीरक्षक का आपका जो एग्जाम पे जो आपका फिजिकल है दोस्तों वह भी अप्रैल माह में हो जाएगा। तो इसलिए आप लोग अपनी तैयारियां करते रहे। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।